हेलो एवरीवन, आज का जो मेरा सेशन है वो स्पेशली NIMCET 25 और 26 के स्टूडेंट के लिए है। हमेशा एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि NIMCET की प्रिपरेशन के लिए कितना समय होना चाहिए या कम से कम कितने मंथ की या कितने साल की प्रिपरेशन सफिशिएंट है। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि NIMCET की प्रिपरेशन जिस दिन आप ये सोचते हो कि आपको as a MCA career option बनाना है उस दिन से स्टार्ट होना चाहिए। अब फिर उसके लिए आपके पास अभी दो साल, तीन साल या एक साल या छह महीने जितना टाइम हो, बट इन प्रैक्टिकली बात करूं तो अगर आप one and half year, two year preparation करते हैं तो श्योरिटी इस बात की हो जाती है काफी हद तक कि आप फर्स्ट अटेम्प्ट में क्रैक कर लें। तो ये जो सेशन है स्पेशली 25 और 26 NIMCET स्टूडेंट के लिए है। impetus gurukul का 25 और 26 का जो न्यू बैच है वो टेंथ ऑफ जनवरी से स्टार्ट हो रहा है। जो 25 का बैच है वो वन एंड हाफ ईयर बैच होगा, 18 मंथ बैच होगा, और जो 26 है उसमें सीधा सीधे 30 मंथ का बैच होगा। और मैं आपको ये बता दूं कि 25 का ये जो बैच होगा वो एच बैच होगा, यानी सोचिए कि A B C D E F G के बाद, मतलब इतने बैच के बाद ये बैच है, यानी कई बच्चे कितने पहले से अवेयर होकर पढ़ रहे हैं, पर अभी भी सफिशिएंट टाइम है, one and half year is good time. और वो जो बैच जितना पहले स्टार्ट होता है उसमें उतना ही रिवीजन का टाइम ज्यादा मिल जाता है, प्रेशर कम होता है। और 26 के बच्चों को बोलूंगा मैं, अभी 30 मंथ है और बी बैच स्टार्ट हो रहा है, एक बैच ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, यानी फर्स्ट सेमेस्टर में जो बच्चे थे उन्होंने उस समय ज्वाइन किया था कि सर नहीं कर दीजिए, हम लोग अभी से थोड़ा थोड़ा पढ़ते रहेंगे। तो ये दोनों बैच आपको टेंथ ऑफ जनवरी से मैं स्टार्ट करूंगा। इसमें क्या क्या होगा पहले मैं बता दूं कि लगभग सिलेबस 3 टाइम कवर होगा, कंप्लीट Study Material होगा, वीकली टेस्ट होंगे, फुल लेंथ टेस्ट होंगे, मॉक पेपर्स होंगे, टॉपिक वाइज टेस्ट होगा और रेगुलर डेली प्रैक्टिस टेस्ट होंगे। यानी इस बैच के बाद आपको ना तो किसी गाइड की जरूरत है, ना किसी मटेरियल की जरूरत है, सब कुछ इसमें कवर होगा। और ये केवल NIMCET नहीं, NIMCET, CUET, CET Maharashtra, Jamia, यानी हर एग्जाम को कवर करेंगे। तो यदि आप मान लीजिए सपोज क्या होता है, अक्सर ये पूछा जाता है, हम लोग सेल्फ स्टडी करते तो हैं पर कई बार डिसिप्लिन नहीं आते, पर अगर आप ये ऑनलाइन बैच ज्वाइन करते हैं तो एक तो आपकी रेगुलरिटी बनेगी, एवरी डे 1 क्लास होगी, और आने वाले दिनों में फिर क्लास बढ़ के 2 क्लास 3 क्लासेस भी हो जाती है। सिलेबस बहुत डिटेल में कवर होगा और 3 टाइम्स होगा। आपके question solving approach, concept building, कैसे नोट्स बनाना है, किस ढंग से क्वेश्चन को देख के अप्रोच करना है, ये सब होगा। और एक चीज याद रखिए, देखिए जब कभी भी करंट बैच के साथ होता है, जब हम लोग करंट बैच में जब टाइम कम बचता है, कुछ महीने कुछ बच्चे 5-6 मंथ वाले कोर्स ज्वाइन करते हैं, इतना कम टाइम होता है, इतना एक्स्ट्रा प्रेशर आ जाता है कि ढंग से प्रैक्टिस भी नहीं हो पाती।
और फिर कई बार ऐसे में अगर मान लीजिए रिजल्ट अच्छा नहीं आता तो ड्रॉप लेना पड़ता है। पर अगर आप 25 या 26 में प्लान कर रहे हैं NIMCET का, तो मैं कहूँगा अभी सही समय है। प्रॉपर प्लानिंग के साथ, रेगुलरिटी के साथ आप पढ़ाई करें, अपनी टेस्टिंग करें, अपने आप को देखें कि आप कहाँ स्टैंड कर रहे हैं। तो उससे ये होगा कि एक तो आपका ड्रॉप बचेगा, दूसरा आप अच्छी रैंक अचीव कर सकते हैं, तीसरा आपके पास पर डे का Target होगा। हम टालेंगे नहीं कि चलो आज नहीं कल से पढ़ते हैं, मंडे से पढ़ लेंगे, चलो इस हफ्ते कॉलेज का लोड है। पर जब हम एक बैच को ज्वाइन कर लेते हैं तो मेरा ये अनुभव है कि फिर एक रेगुलरिटी आ जाती है, एक डिसिप्लिन, फिर टेस्टिंग होती है, टेस्ट में रैंक आती है, नंबर मिलते हैं, फिर लगता नहीं नहीं हम यहाँ पीछे हैं, अभी क्या इंप्रूव करना है। फिर टेस्ट देते समय जो आपके जो फेयर होते हैं एग्जाम रिलेटेड वो धीरे धीरे दूर होते हैं, सिमिलर पैटर्न पे आप पेपर देते हैं, तो ऐसे बहुत सारे बेनिफिट होते हैं। तो इसलिए मैं हमेशा ये सजेशन देता हूं कि आप जब जाग गए, कहते हैं ना जब जागो जब सवेरा, पर इस कहावत का मतलब यह है कि जब जागो जब सवेरा का मतलब है अगर आपने ये सोच लिया है कि NIMCET करना है तो आप सोना नहीं है। प्रॉब्लम यह है कि लोग जागने के बाद भी सो जाते हैं, आप ऐसा मत करिए। तो यदि आप थर्ड फोर्थ सेमेस्टर में हैं या सेकंड थर्ड सेमेस्टर में हैं तो टेंथ जनवरी का जो बैच है 25 26 का, इसको ज्वाइन करिए, रेगुलर क्लास अटेंड करिए और फिर जो आपको वीकली प्लान दिया जाए उस ढंग से पढ़ाई करिए और साथ में अपने कॉलेज की पढ़ाई भी करिए, क्योंकि कितना लंबा समय होता है। तो एक अच्छी बात यह होती है कि ना तो कॉलेज के एग्जाम का या कॉलेज का प्रेशर होता है, ना ही NIMCET का। जब टाइम कम होता है और फाइनली अपेयरिंग होते हैं तो हमें यह समझ में नहीं आता कि हम कॉलेज की स्टडी करें कि NIMCET की करें। पर अभी इतना अच्छा टाइम है, सफिशिएंट टाइम है कि आप दोनों को अच्छे से वेल मैनेज कर सकते हैं और आप अपने दोनों जगह पे अच्छा रिजल्ट दे सकते हैं। तो इस बैच का डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप इस पे डायरेक्ट जाके इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। कोई भी रिलेटेड डाउट है तो कॉन्टैक्ट नंबर्स हैं, आप उस पर मैसेज कर सकते हैं, फोन कर सकते हैं, डायरेक्टली मुझसे भी बात कर सकते हैं। बट अगर आपने मन बनाया है कि आपको NIMCET अच्छी रैंक के साथ क्रैक करना है तो बिल्कुल देर मत करिए, इमीडिएटली एक्शन लीजिए और अपनी पढ़ाई चालू करिए। Thank you and all the best.